नमस्कार, मैं हूँ अभिषेक चतुर्वेदी। धर्म कर्म में आपका स्वागत है। बात करते हैं आज के पंचांग की।
गुरुवार 30 नवंबर 2023, शुभ विक्रम संवत 2080, संवत्सर का नाम पिंगल, शाके संवत 1945, हिजरी संवत 1445, मुस्लिम मास जमादी उल अव्वल 15, अयन दक्षिणायन, ऋतु हेमंत, मास मार्गशीर्ष, पक्ष कृष्ण।
अब आपको बताते हैं आज की तिथि के साथ ही बताते हैं कि ये किस तरह आपके लिए फलदायी होने वाली है।
शुभ तिथि तृतीया जया संज्ञक तिथि दोपहर बाद दो बजकर छब्बीस मिनट तक, तदुपरांत चतुर्थी रिक्ता संज्ञक तिथि होगी। तृतीया तिथि में अन्नप्राशन, गान, विद्या, सीमंत कर्म, चित्रकारी और द्वितीया तिथि में करणीय समस्त शुभ व मांगलिक कार्य शुभ होते हैं, पर चतुर्थी रिक्ता संज्ञक तिथि में शुभ व मांगलिक कार्य शुभ नहीं कहे गए हैं।
और अब बात करते हैं नक्षत्रों की। नक्षत्रों का कैसा योग बन रहा है, इनका क्या फल रहने वाला है, आप पर क्या असर रह सकता है।
नक्षत्र आद्रा त्रिषण व उधर्मुख संज्ञक नक्षत्र अपराह्न तीन बजकर एक मिनट तक, तदुपरांत पुनर्वसुचर व उधर्मुख संज्ञक नक्षत्र है। आद्रा नक्षत्र में लड़ाई, बंधन, छेदन, मारण, विष, अग्नि आदि जैसे तारुण कार्य और विद्यादि कार्य सिद्ध होते हैं। शुभ व मांगलिक कार्य शुभ नहीं है।
और अब बताते हैं आज के योग के बारे में। जान लीजिए आज कौन सा विशिष्ट योग है।
योग शुभ नामक नैसर्गिक शुभ योग रात्रि आठ बजकर चौदह मिनट तक, तदुपरांत शुक्ल नामक नैसर्गिक शुभ योग है। विशिष्ट योग सर्वार्थ सिद्धि नामक शुभ योग प्रारंभ अपराह्न तीन बजकर एक मिनट से। करण भद्रा संज्ञक विष्ट नामकरण सूर्योदय से दोपहर बाद दो बजकर छब्बीस मिनट तक, तदुपरांत ब व बालवादी करण क्रमशः है।
अब बात करते हैं आज के व्रतोत्सव, त्योहार और विशेष आयोजनों की।
व्रतोत्सव आज सौभाग्य सुंदरी व्रत चंद्रोदय जयपुर में रात्रि आठ बजकर सात मिनट पर।
और अब नजर डालते हैं चंद्रमा की स्थिति पर, राहु काल पर और जानते हैं दिशाशूल के बारे में।
चंद्रमा चंद्रमा मिथुन राशि में संपूर्ण दिवारात्रि है। दिशाशूल गुरुवार को दक्षिण दिशा की यात्रा में दिशाशूल रहता है। चंद्र स्थिति के अनुसार आज पश्चिम दिशा की यात्रा लाभदायक व शुभप्रद रहेगी। राहुकाल मध्यमान से दोपहर बाद डेढ़ बजे से अपराह्न तीन बजे तक राहुकाल वेला में शुभ कार्यारंभ यथासंभव वर्जित रखना हितकर है।
बात करते हैं शुभ मुहूर्त और श्रेष्ठ चौघड़िए की।
शुभ मुहूर्त उपयुक्त शुभाशुभ समय, तिथि, वार, नक्षत्र व युगानुसार आज किसी शुभ व मांगलिक कार्य आदि के शुभ व शुद्ध मुहूर्त नहीं है।
श्रेष्ठ चौघड़िए आज सूर्योदय से प्रातः आठ बजकर बीस मिनट तक, शुभ पूर्वाह्न दस बजकर सैंतालीस मिनट से अपराह्न दो बजकर बावन मिनट तक क्रमशः चर लाभ व अमृत तथा साय चार बजकर ग्यारह मिनट से सूर्यास्त तक शुभ के श्रेष्ठ चौघड़िए हैं एवं दोपहर ग्यारह बजकर चौवन मिनट से दोपहर बारह बजकर छत्तीस मिनट तक अभिजीत नामक श्रेष्ठ मुहूर्त है, जो आवश्यक शुभ कार्यारंभ के लिए अत्युत्तम है।
आज जन्म लेने वाले बच्चों की राशि और स्वभाव के बारे में भी बताते हैं आपको।
आज जन्म लेने वाले बच्चे, आज जन्म लेने वाले बच्चों के नाम ड, छ, के, को, ह आदि अक्षरों पर रखे जा सकते हैं। इनकी जन्म राशि मिथुन है। मिथुन राशि के स्वामी बुध हैं। इनका जन्म रजतपात से है। सामान्यतः ये जातक साहसी, बुद्धिमान, नम्र स्वभाव, विद्वान, सेवाभावी, काव्य प्रेमी और परोपकारी होते हैं। इनका भाग्योदय 24 वर्ष की आयु के बाद ही होता है। मिथुन राशि वाले जातकों के बिगड़े हुए कार्य अपनी बुद्धिमानी से सफल होंगे। आपके प्रभाव में भी वृद्धि होगी।
तो पंचांग, ग्रह, नक्षत्र, चौघड़िया आदि के बारे में जाना आपने। खास ध्यान देने वाली बात यह है कि ग्रह नक्षत्र भी उन्हीं का साथ देते हैं जो खुद की मेहनत पर भरोसा रखते हैं। ईश्वर से कामना करते हैं कि आपका दिन शुभ हो। नमस्कार।